अस्सलाम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। जैसा कि इस वक्त हम अपने Chapter 11 को from the matric sindh new book से कंटिन्यू कर रहे हैं, तो इसके अंदर आज हमारा ये दूसरा लेक्चर है जिसके अंदर हम Speed of sound के बारे में पढ़ेंगे। लास्ट टाइम हमने डिटेल डिस्कस किया था साउंड को, साउंड की नेचर को, लॉन्गिट्यूडनल नेचर इसकी क्या है, पैरेलल क्यों ये ट्रैवल करता है, एक्सप्लोजिव साउंड्स जो है वो सन के हम तक क्यों नहीं पहुंचते, कौन कौन से मीडियम्स रिक्वायर होते हैं साउंड को ट्रैवल करने के लिए। ये सारी चीज़ें हमने अपने पहले लेक्चर में भी डिस्कस की थी और आज भी हम उसी से रिलेटेड काफ़ी सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं Speed of sound की आज के लेक्चर के अंदर कि Speed of sound क्या है, डिफरेंट डिफरेंट मीडियम्स के अंदर ये स्पीड कैसे वेरी करेगी, ये सारा आज हम इस लेक्चर के अंदर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो हमारे पास आ जाता है a direct method for the determination of the sound in air. As we know that sound travels quite fast, but it is, uh, but it is still possible to measure its speeds, it, it, its speed in the air by direct method. हमें पता है कि साउंड जो है वो बहुत ज़्यादा फास्ट ट्रेवल करता है, लेकिन अभी भी हम इसे मेजर कर सकते हैं, Speed of sound को मेजर कर सकते हैं एयर के अंदर बाय डायरेक्ट मेथड से। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, we have to measure the time it takes for sound to travel a measured distance. हमें सबसे पहले तो वो टाइम मेजर करना पड़ेगा, वो टाइम मेजर करना पड़ेगा कि जिससे साउंड ने वो डिस्टेंस ट्रेवल किया है, यानी कि जो भी साउंड डिस्टेंस ट्रेवल करेगा हमें पहले उसका क्या करना है, टाइम कैलकुलेट करना है। However how do we measure the speed of sound? अब हम Speed of sound को कैसे मेजर करें? The following experiments demonstrate the direct method. अब ये जो हमने डायरेक्ट मेथड पढ़ा है इसके कुछ एक्सपेरिमेंट्स यहाँ पर हम परफॉर्म करने वाले हैं। परफॉर्म से मुराद के हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि जो एक्सपेरिमेंट्स हैं जिनके थ्रू हम Speed of sound को डिटरमाइन करेंगे वो एक्सपेरिमेंट्स हैं कौन कौन से। देयर आर सेवरल एक्सपेरिमेंट्स, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स हैं, but that can be carried out to determine the speed of sound. I mean के, uh, there are several experiments that can be carried out to determine the speed of sound. बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स हैं जिनके थ्रू हम Speed of sound को कैलकुलेट कर सकते हैं, डिटरमाइन कर सकते हैं। लेकिन two methods are described below. हमने अपनी ही बुक के जो गिवन दो मेथड्स हैं उन्हें डिस्कस किया है। सबसे पहला जो मेथड है वह है measuring the sound between two points. हम दो पॉइंट्स के बीच में साउंड को जो है वो मेजर करेंगे, यानी कि measuring the speed of sound directly between two points. दो पॉइंट्स के बीच में हम Speed of sound को मेजर करेंगे।
दूसरा है बाय यूजिंग इको, हम इको को यूज़ करते हुए Speed of sound को जो है वो मेजर करेंगे। तो हम वन बाय वन ये सारे मेथड्स डिस्कस कर लेते हैं, यानी कि ये दो मेथड्स जो हमने अभी पढ़े हैं उनको डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास है मेथड वन, यानी कि measuring sound between two points. Measuring the speed of sound directly between two points, हमें मेजर करने हैं Speed of sound दो पॉइंट्स के बीच में। तो अब उसके लिए फॉलोइंग कुछ स्टेप्स हैं। वो फॉलोइंग स्टेप्स क्या है? Two people stand at the distance of around hundred metres apart. दो पीपल लेने हमें, जिनको हमें कितने डिस्टेंस पर खड़ा कर देना है, हंड्रेड मीटर्स के डिस्टेंस पर खड़ा कर देना है। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर आपने इस फिगर के अंदर देखना है, ये हमने दो पर्सन्स खड़े किए हैं। एक जब हमारे पास यूँ समझ लें कि गर्ल खड़ी कर दी है, एक तरफ हमने बॉय को खड़ा कर दिया है, और इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो हंड्रेड मीटर है या उससे भी ज़्यादा है, लेकिन हम सपोज कर रहे हैं कि हंड्रेड मीटर है। The distance between them is measured using trundle wheel. हमने ये जो डिस्टेंस है ना, ये जो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो डिस्टेंस है, ये मेजर किया है by using the trundle wheel. अब ट्रंडल व्हील क्या होता है? अब देखें कि trundle wheel is a mechanical device, ये एक मैकेनिकल डिवाइस है which is used to measure distance and it is it is also known as surveyor wheel. ये हमारे पास एक ऐसा व्हील होता है, एक ऐसी मैकेनिकल डिवाइस है जो कि इस्तेमाल की जाती है डिस्टेंस को मेजर करने के लिए। अब जैसा कि हमने इसको रोड पर रखा और हम इसको आगे मूव करेंगे तो ये व्हील जो है वो रीसेट, आई मीन कि ये जो व्हील जो है वो रोटेट करता रहेगा और हम जितना डिस्टेंस कवर करेंगे तो ये जो डिजिटल मीटर यहाँ पर लगा हुआ होगा, ये जो काउंटर लगा हुआ होगा, ये हमें बताएगा कि हमने टोटल कितना डिस्टेंस जो है वो कवर किया, और इस तरीके से हम डिस्टेंस को मेजर कर सकते हैं। क्लियर? तो एक बात याद रखनी है कि ट्रंडल व्हील जो है वो हम यूज़ करते हैं मेजरमेंट ऑफ डिस्टेंस के लिए। वैसे हम काफ़ी दूसरे भी टूल्स डिवाइसेस यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हमें ट्रंडल व्हील के बारे में कहा गया तो हम इस ट्रंडल व्हील को बात डिस्कस कर रहे हैं। Now one person has two wooden blocks which they bang together above their hand. अब एक पर्सन के पास जो है वो क्या है, दो वुडन ब्लॉक्स हैं जिसको वो अपने सर के ऊपर बैंग कर रहा है, यानी समझें कि क्लैप कर रहा है। क्लियर? अब देखेंगे अगर हमने ये जो क्लैप करेगा, वन क्लैप करेगा, तो वन क्लैप जैसे ही ये पर्सन, ये जो गर्ल है वो साउंड जैसे ये क्लैप करेगा, ये अपना जो है वो स्टॉप वॉच को ऑन कर देगी और जैसे ही इस तक ये क्लैप की आवाज़ पहुंचेगी, ये साउंड को जो है वो टर्न ऑफ कर देगी, आई मीन के स्टॉप वॉच को जो है वो स्टॉप कर देगी। क्लियर हो रही है बात? तो यहाँ पर टाइम कैलकुलेट हो जाएगा, साउंड ने जो डिस्टेंस कवर किया है वो कितने टाइम में किया। लेकिन अब थोड़ी देर के लिए हम सोचें कि जब तक ये एक क्लैप का साउंड या एक क्लैप को ये देखे और स्टॉप वॉच को ऑन करे, यानी कि आइस तक जो है वो लाइट पहुंची, फिर उसने सिग्नल ब्रेन को दिए, ब्रेन ने जो है वो फिर स्टॉप वॉच ऑन की, तो यहाँ पर तो ह्यूमन एरर आने का जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो पॉसिबिलिटीज़ हैं। अब हम क्या करेंगे कि अब हम जो है वो इस ह्यूमन एरर से बचने के लिए, इस ह्यूमन एरर से बचने के लिए क्या करेंगे, ये जो पर्सन है वो ट्वेंटी क्लैप्स करेगा। क्लियर? अब देखें, a second person with a stopwatch starts when he hears when he hears one of the claps and ends timing after 20 claps. Clear हो रही है बात? यानी कि अब ये जो पर्सन, ये जो गर्ल खड़ी हुई है, ये तो ट्वेंटी क्लैप्स करेगा। क्लियर? ये जो बॉय खड़ा हुआ है, तो फर्स्ट क्लैप का जो ये साउंड सुनेगी तब ये स्टॉप वॉच को ऑन करेंगी, और जब ट्वेंटी क्लैप्स पूरे हो जाएंगे तो ये जो है वो टाइम को एंड कर देंगे, यानी कि स्टॉप वॉच को जो है वो रोक देंगे, या यूं कह लेंगे आप कहेंगे पॉज कर लेंगे, तो टाइम पता चल जाएगा कि कितने टाइम में जो है वो ट्वेंटी क्लैप्स जो है वो इस डिस्टेंस को जो कि हंड्रेड मीटर का है उसको कवर किया है। Then this is then repeated several time and average value is taken for the time. अब ये मेथड काफ़ी मरतबा जो है वो किया जाएगा, यानी कि ट्वेंटी क्लैप्स पहले लिए, फॉर सपोज वो ट्वेंटी क्लैप्स जो है वो मिसाल के तौर पर हमें फोर सेकंड्स के अंदर मिले। क्लियर? फिर ट्वेंटी क्लैप्स दोबारा किए, अब वो थ्री सेकंड्स के अंदर मिल रहे हैं, फिर ट्वेंटी क्लैप्स किए तो अब वो फाइव सेकंड्स के अंदर हमें मिल रहे हैं। तो ये डिफरेंट डिफरेंट रीडिंग्स आएंगी, तो इन डिफरेंट डिफरेंट रीडिंग्स के लिए हम क्या कर देंगे कि एवरेज ले लेंगे। एज we noted कि एवरेज हम कैसे लेते हैं कि जितनी वैल्यूज हम ऊपर प्लस करते हैं, जैसे मैं यहाँ पर कर रहा हूँ वन प्लस टू, मैंने यहाँ पर दो वैल्यूज प्लस की हैं, तो मैं डिवाइड किससे करूँगा, मैं यहाँ पर डिवाइड भी जो है वो उतनी ही वैल्यूज के साथ करूँगा जितनी मैंने ऊपर प्लस की है। वन टू वैल्यूज प्लस, तो मैंने यहाँ पर टू से डिवाइड कर दिया। अगर यहाँ पर थ्री हो जाती तो हम नीचे डिवाइड भी किससे करते, नीचे डिवाइड भी थ्री से करते, तो ये इस तरीके से एवरेज आ जाएगा। अब Speed of sound कैलकुलेट करने का हमारे पास फार्मूला क्या है? Speed of sound हमारे पास कैलकुलेट करने का फार्मूला यह है कि distance travel by sound divided by time. Clear? यहाँ पर हम ट्वेंटी क्लैप्स का डिस्टेंस ले रहे हैं तो ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर देंगे। अब देखेंगे कि वो ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कितने टाइम के बाद हमें मिल रहा है। जैसे कि हमने पढ़ा ना कि पहले फोर सेकंड में, फिर थ्री में, फिर फाइव में। अब ये तो पहले हम मिसाल के तौर पर ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड हमारे पास आ जाएंगे कोई जब वो <clears throat> ट्वेंटी थाउजेंड आ जाएगा, ट्वेंटी थाउजेंड डिवाइडेड बाय फोर कर देंगे, हमें एक आंसर मिल जाएगा। फिर ट्वेंटी थाउजेंड डिवाइडेड बाय हम क्या कर देंगे, थ्री कर देंगे, फिर एक आंसर मिल जाएगा। फिर क्या करेंगे, ट्वेंटी थाउजेंड डिवाइडेड बाय फाइव कर देंगे। तीन वैल्यूज हमें मिलेंगी। अब उन तीन वैल्यूज को प्लस करेंगे, जैसे यहाँ पर हमने एवरेज लिया तो ये एवरेज अगर हम लेंगे तो हमें Speed of sound के जो है वो एक्यूरेसी जो है वो किसी हद तक वो मिल जाएगी। और इस तरीके से हम कहेंगे कि हमने डायरेक्ट मेथड को यूज़ करते हुए दो पॉइंट्स के बीच में Speed of sound को जो है वो मेजर कर लिया। तो होप्स हो कि यहाँ तक आपको बात समझ में आई होगी। अब हम आ जाते हैं हमारे दूसरे मेथड की तरफ। अब दूसरा मेथड हमारे पास क्या है, measuring the speed of sound using echoes. अब जब हम साउंड को जो है वो मेजर कर रहे हैं, क्लियर, किस तरीके से मेजर कर रहे हैं हम Speed of sound को मेजर कर रहे हैं बाय यूजिंग इको। हम इको के थ्रू जो है वो यहाँ पर मेजर कर रहे हैं। अब यहाँ पर हमने क्या किया है कि वही दो पर्सन लिए हुए, लेकिन अब ये जो जिसके पास ये वुडन ब्लॉक्स जो थे उसको हमने एक वॉल से जब वो 50 मीटर के फासले पर खड़ा कर दिया, क्लियर। और जो ये जो गर्ल है इनको हमने इनके पीछे खड़ा कर दिया। अब ये जब क्लैप करेंगे तो साउंड इस डायरेक्शन में ट्रेवल करेगा और इस वॉल से टकरा कर फिर रिफ्लेक्ट बैक होगा। रिफ्लेक्शन हम पढ़ कर आए, हम रिफ्लेक्शन कहेंगे, ये कह लेंगे यहाँ पर साउंड है तो इको क्रिएट होगा। तो ये वापस जैसे ही ये क्लैप करेगा ये स्टॉप वॉच ऑन कर देंगी और फिर जैसे ही ये रीफ इको होकर वापस ये आवाज़ पहुंचेगी वहाँ पर ये टाइम को एंड कर देंगी, तो टाइम जो है वो कैलकुलेट हो जाएगा। देखेंगे a person stands about 50 meters away from a wall using a trundle wheel to measure the distance. हम ट्रंडल व्हील को पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। A person claps two wooden blocks together and listen for the echo. अब जो है वो पर्सन जो है वो क्लैप्स कर रहा है टू वुडन ब्लॉक्स को एक साथ और उनके इको सुन रहा है। A person then starts to clap the block together repeatedly in rhyme with the echoes. अब second person has a stopwatch and starts timing when they hear one of the claps later. यही चीजें अभी हम डिस्कस कर कर आए। The process is then repeated and average time calculated. अब ये प्रोसेस बार बार रिपीट होगा और बार बार रिपीट होने के बाद हम क्या करेंगे कि उसका एवरेज ले लेंगे। अब देखेंगे the distance travel by the sound between each clap and echo will be two multiply by fifty, क्योंकि 50 मीटर ये आगे गया, ठीक है ना, और अब जो है वो 50 मीटर ये पीछे की तरफ आया, तो 50 टू टाइम्स आ रहा है तो हमने टू से मल्टीप्लाई कर दिया, यानी कि 50 मल्टीप्लाई और 50 प्लस 50 करें तो 100, सिमिलर में 2 मल्टीप्लाई बाय 50 करें तो भी 100 आएगा हमारे पास। The total distance travelled by the sound during 20 claps. अब जो टोटल डिस्टेंस हम कवर करेंगे, क्लियर, जो ट्रेवल करेंगे वो कितना होगा, 20 क्लैप्स का है, तो 20 मल्टीप्लाई बाय 2 मल्टीप्लाई बाय 50 हो जाएगा। क्लियर हो रही है बात?
यानी कि ट्वेंटी तो क्लैप्स हैं, अब वो ट्वेंटी क्लैप्स में से एक क्लैप अगर इस तरफ जा रहा है फिर वापस आ रहा है, क्लियर, तो हमारे पास ट्वेंटी क्लैप्स भी जाएंगी और रिफ्लेक्ट बैक होंगी। तो इट मीन्स के हमारे पास जो टोटल डिस्टेंस ट्वेंटी क्लैप्स ट्रैवल करेंगे वो कितना होगा, twenty multiply by two multiply by fifty, यानी कि हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी करें तो ये हमारे पास ट्वेंटी थाउजेंड आ जाएंगे। अब the speed of sound can be calculated from this distance and time using the equation. अब जो Speed of sound इको के लिए हम इस्तेमाल करेंगे वो क्या होगा, two multiply by distance to the wall, जितना डिस्टेंस होगा वॉल का उससे टू को मल्टीप्लाई कर देंगे, डिवाइडेड बाय टाइम टेकन कर देंगे। क्लियर। तो इस तरीके से हम यूजिंग इको भी जो है वो Speed of sound को जो है वो मेजर कर सकते हैं। अब इन दोनों मेथड्स में आपको किसी भी किस्म का क्वेश्चन है तो मैं डिस्क्रिप्शन में अपना Whatsapp नंबर भी आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप मुझसे वहाँ पर भी जो है वो सारी चीज़ें पूछ सकते हैं। क्लियर। अदरवाइज आप मुझसे कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं और मैं कोशिश करूँगा कि आपको प्रॉपर वे में समझाने की कोशिश करूँ। Now the speed of sound in solid, liquids and gases. अब जो Speed of sound है वो सॉलिड में क्या है, लिक्विड में कैसी है, गैसेस में क्या फ़र्क पड़ता है, ये चीज़ें हमें डिस्कस करनी है। तो sound waves are mechanical waves, as we know that कि ये मैकेनिकल longitudinal वेव है। Any medium that contains particle can transmit sound. हर वो मीडियम जिसके अंदर पार्टिकल्स हैं वो साउंड को ट्रांसमिट कर सकते हैं। जैसे एयर है ना, तो एयर क्या, एयर के पार्टिकल्स हमारे बोलने की वजह से एयर के पार्टिकल्स डिस्टर्ब होते हैं, पैरेलल डिस्टर्ब होते हैं और साउंड ट्रेवल करते हैं। तो पार्टिकल्स हैं तो उस मीडियम में से साउंड ट्रांसमिट करेगा। The speed of sound is not the same in all mediums. ये बात याद रखने की है कि हर मीडियम में, जैसे सॉलिड एक अलग मीडियम है, लिक्विड एक अलग मीडियम है, गैसेस अगेन तीसरा मीडियम है, तो हर मीडियम में साउंड की स्पीड जो है वो सेम नहीं होती है। Sound waves travels at different speed in different mediums. अब sound waves जो है वो डिफरेंट स्पीड के साथ ट्रेवल करती हैं, जैसे डिफरेंट मीडियम्स अगर आ जाए, मुख्तलिफ मीडियम्स में मुख्तलिफ स्पीड के साथ साउंड जो है वो ट्रेवल करते हैं। Speed of sound depends on the properties such as temperature, pressure and density of the medium through which it travels. यानी कि प्रॉपर्टीज कौन कौन सी हैं, temperature, pressure and density of the medium. इन तीन प्रॉपर्टीज पर साउंड वेव डिपेंड करती हैं। यानी कि अगर टेम्परेचर, प्रेशर या डेंसिटी में कोई चेंज आता है तो साउंड पर भी उसका इफेक्ट पड़ेगा।
Sound waves faster in solids, faster in solids because the molecules particles of a solids are very close to each other as compared to the liquid and gases. तो साउंड जो है वो सॉलिड्स में बहुत ज़्यादा तेज़ी से मूव करता है, ट्रैवल करता है, क्योंकि सॉलिड्स के जो पार्टिकल्स या मॉलिक्यूल्स हैं वो टाइटली पैक्ड होते हैं, या यूं कह लें कि बहुत जो है वो गैप उनके अंदर बहुत नैरो टाइप का गैप होता है। अगर, अगर हम उनसे कंपेयर करें सॉलिड और गैसेस से, सॉरी लिक्विड और गैसेस से। The speed at which a sound wave travels depend upon the medium and the states of the medium. अब जो sound, the speed of sound जो है वो, ठीक है ना, वो डिपेंड किस पर करती है, मीडियम पर और स्टेट ऑफ द मीडियम। कौन सा मीडियम तो है लेकिन स्टेट ऑफ द मीडियम, जैसे स्टील सॉलिड हो गया, वाटर लिक्विड हो गया, एयर गैस हो गई, क्लियर। तो अब ये हालत मीडियम की कैसी है उस पर साउंड की जो स्पीड है वो डिपेंड करती है। जैसे the rate of sound wave travels decreases when we go from solid to gaseous state. अब जब हम सॉलिड से गैशियस स्टेट की तरफ जा रहे होते हैं, यानी कि सॉलिड में बहुत फास्ट साउंड ट्रेवल करेगा, लिक्विड में करेगा लेकिन सॉलिड से कम करेगा, गैस में भी करेगा लेकिन वो सॉलिड और लिक्विड से कम करेगा। यानी कि जब हम सॉलिड से गैस की तरफ आएंगे, गैशियस स्टेट की तरफ आएंगे, तो Speed of sound जो है वो, या जो साउंड जो वेव ट्रेवल कर रही है वो उसका जो रेट है वो क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। जैसा कि यहाँ पर इसको मजीद और अच्छे तरीके से हम समझ लेते हैं। स्टेट्स हमने ली हुई है सॉलिड, लिक्विड और गैसेस। सब्सटेंस हमने सॉलिड के लिए हुए aluminium, nickel, stainless steel, brass, copper, glass, और speed in metre per second हमने ली हुई है 6420। ये सारी हमने स्पीड्स ली हुई हैं। और टेम्परेचर क्या रखा हुआ है, टेम्परेचर हमने 25 सेंटीग्रेड जो कि हमारा रूम टेम्परेचर। तो आप देखेंगे एल्यूमिनियम में ज़्यादा साउंड ट्रेवल कर रहा है, निकल में उससे कम कर रहा है, सारे सॉलिड्स, स्टील में उससे कम कर रहा है, ब्रास में उससे कम, कॉपर में उससे कम, और जो है वो आ, हमारे पास आ, जो गिलास है उसमें जो है वो कॉपर से ज़्यादा ट्रैवल कर रहा है साउंड। यह मीटर पर सेकंड में हमारे पास स्पीड आ गई। अब जैसे हम सॉलिड से लिक्विड में आए, हमें पता है क्या सॉलिड से लिक्विड में आएंगे तो Speed of sound जो है वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो आप देखेंगे इस स्पीड को जब आप इससे कंपेयर करेंगे तो आपको एक डिफरेंस दिखाई देगा। ये सारी स्पीड जो है वो ज़्यादा होंगी और ये सारी स्पीड जो है वो इस स्टेट से, यानी कि लिक्विड से सॉलिड स्टेट में हम देखेंगे तो सॉलिड में साउंड की स्पीड ज़्यादा है और लिक्विड में कम है।
फिर जब हम गैस में आएंगे तो गैस में हम देख रहे हैं कि गैसेस में फिर जो है वो लिक्विड से भी स्पीड जो है वो साउंड की जो है वो गैसेस स्टेट के अंदर और कम हो रही है। क्लियर? तो जैसे जैसे हम सॉलिड से लिक्विड की तरफ आ रहे हैं, फिर लिक्विड से गैस की तरफ आ रहे हैं, तो Speed of sound जो है वो क्या हो रही है, कम होती जा रही है। तो अब Speed of sound की अगर हम डेफिनेशन लिखें तो Speed of sound की डेफिनेशन क्या है? The speed of sound is defined as the distance which a point on a wave such as a compression or a rarefaction travels per unit of time. यानी कि Speed of sound को हम कैसे डिफाइन कर रहे हैं? डिस्टेंस अपॉन टाइम से, वेवलेंथ अपॉन टाइम से। कंप्रेशन और रेयरफैक्शंस के बीच का जो डिफरेंस है या एक कंप्रेशन से दूसरे कंप्रेशन तक का जो डिस्टेंस है वो हम अगर टाइम से डिवाइड करें तो हमें Speed of sound wave जो है वो पता चल जाएगी। अब डिस्टेंस हम in the form of wavelength लिखते हैं तो वेवलेंथ को लैम्डा से लिखते हैं तो हमने लैम्डा कर दिया। टाइम क्योंकि वेवलेंथ का टाइम पीरियड है तो हमने कैपिटल टी के साथ इसको रिप्रेजेंट किया। क्लियर हो रही है बात? नाउ यहाँ पर देखेंगे lambda is the wavelength of the sound waves, it is distance travel by the sound wave in one time period. एक टाइम पीरियड के अंदर बात कर रहे हैं तो हमने कैपिटल टी रख दिया। अब जो है वो हमें पता है कि वन अपॉन टी किसके बराबर है, वन अपॉन टी हमने जनरल waves प्रॉपर्टीज के अंदर पढ़ा था कि वन अपॉन टी जो है वो हमारे पास बराबर है फोर्स के, तो हम यहाँ पर वन अपॉन टी की जगह पर क्या रख देंगे, फोर्स रख देंगे। यानी कि लैम्डा तो सही है, वन अपॉन टी की जगह पर हमने क्या रख दिया, एफ, तो वी लैम्डा एफ आ गया। अब एफ क्या है, एफ इज अ फ्रीक्वेंसी, तो द एक्सप्रेशन हमारे पास क्या आ जाएगा, v is equal to lambda multiply by F. यहाँ से भी हम जो है वो Speed of sound का एक जो है वो डेफिनेशन लिख सकते हैं, आप अपनी कॉपीज में लिख लीजिएगा कि the product of wavelength and frequency is equal to speed of sound. The speed of sound remains almost the same for all frequencies in a given medium under the same physical conditions. तो अगर फिजिकल कंडीशंस हमारे पास सेम है, जैसे हम पीछे पढ़ कर आए टेम्परेचर, डेंसिटी, ये अगर हमारे पास सेम है तो जो फ्रीक्वेंसी होती है Speed of sound की वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हमारे पास सेम होती है अगर हम किसी मीडियम की बात कर रहे हो तो। अब ये factors that affect the speed of sound, वो फैक्टर्स हमें पढ़ने हैं जो कि Speed of sound पर अफेक्टिव हैं। जैसे हमने पढ़ा ना कि टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी और डेंसिटी, ये सारी चीज़ें जो है वो डेंसिटी, ह्यूमिडिटी, ये सारी चीज़ें जो है वो क्या कर देते हैं, अफेक्ट, असरअंदाज होते हैं किस पर, Speed of sound पर। तो यहाँ पर सबसे पहले हम अफेक्ट ऑफ टेम्परेचर की बात कर लेते हैं कि अफेक्ट ऑफ टेम्परेचर क्या है।
देखेंगे अफेक्ट ऑफ टेम्परेचर हमारे पास है, temperature is a condition that affects the speed of sound. Heat is a form of energy that depends upon the kinetic energy of a molecule. Clear? अब टेम्परेचर एक ऐसा कंडीशन है जो कि क्या करता है, Speed of sound को अफेक्ट करता है, और हीट हमारे पास एक ऐसा फॉर्म है, ट्रांसफर ऑफ एनर्जी का एक ऐसा फॉर्म है जो कि किस पर डिपेंड करता है, जो टोटल काइनेटिक एनर्जी होती है मॉलिक्यूल की, मॉलिक्यूल्स की एक सिस्टम है ना, जैसे कि यहाँ पर अगर हम एक सिस्टम बना लेते हैं तो इस सिस्टम के अंदर जितने भी मॉलिक्यूल्स होंगे उन मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी मालूम करें, जो कि किसकी वजह से होंगे, जो हम इनकी हीट प्रोवाइड करेंगे। जैसे जैसे हम हीट प्रोवाइड करेंगे वैसे वैसे ये जो है वो इनकी काइनेटिक एनर्जी जो है वो क्या होती रहेगी, बढ़ती रहेगी। मोशन करेंगे, मोशन की वजह से जो एनर्जी होती है उसे हम काइनेटिक एनर्जी कहते हैं। तो molecules of the medium at higher temperature have more energy. तो टेम्परेचर जिसका ज़्यादा होगा, मीडियम के अंदर जिसका टेम्परेचर ज़्यादा होगा उसमें एनर्जी भी ज़्यादा होगी। They can vibrate at a higher rate, और वो ज़्यादा रेट्स पर जो है वो ज़्यादा डिस्टेंस से जो है वो वाइब्रेट करेंगे और बहुत जल्दी जल्दी वाइब्रेशंस करेंगे। The molecules vibrate faster, sound waves can travels more quickly. अब जो है वो वाइब्रेशंस जितनी तेज़ होंगी साउंड उतनी जल्दी जो है वो इतना क्विकली जो है वो ट्रैवल करेगा। जैसा कि यहाँ पर आप इस इमेज के अंदर देखें, अब हम जब सॉलिड्स की बात कर रहे हैं, ठीक है ना, दोबारा यहाँ पर देखें तो सॉलिड के मॉलिक्यूल्स देखेंगे वाइब्रेट बहुत ज़्यादा करेंगे और इसमें जो है वो पैरेलल प्रोपगेशंस जो है वो बहुत जल्दी होंगी। ये देखें हमने इसको डिस्टर्ब किया, अब आप देखेंगे यहाँ पर जो है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से जो है वो स्पीड स्पीड आउट हो रही है, ठीक है ना। हम कह रहे हैं यहाँ पर जो वाइब्रेशंस बहुत ज़्यादा हो रही हैं और जो है वो वाइब्रेशन ज़्यादा होने की वजह से जो साउंड वेव है वो बहुत ज़्यादा क्विकली ट्रैवल करेगा। उसके बाद फिर दूसरे नंबर पर लिक्विड था, फिर तीसरे नंबर पर गैस है। आप देखें कि गैस के अंदर जो रेड कलर के ब्लॉक्स हैं वो कितना आराम आराम से जो है वो ट्रैवल कर रहे हैं। क्लियर हो रही है बात के थ्रू ऑप्शन के आपको कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो गई होगी। अब the speed of sound at room temperature 25 centigrade in the air is 346 metre per second. अब जो Speed of sound है रूम टेम्परेचर पर जो कि 25 सेंटीग्रेड है उस पर कितना है, 346 मीटर पर सेकेंड, 346 मीटर पर सेकेंड है। और the speed of sound at 0 centigrade, जिसे हम एब्सोल्यूट टेम्परेचर भी कहते हैं, एब्सोल्यूट जो है वो हमारे पास जीरो केल्विन होता है। The speed of sound at 0 centigrade is 331 metre per second.
The formula to find the speed of sound, यहाँ पर साउंड लिखिएगा, at temperature T in the air is given as V is equal to 331 multiply by under root T upon 273 Kelvin. ये वो फॉर्मूला है जिसके थ्रू हम क्या करते हैं, speed of sound at temperature, किसी भी टेम्परेचर पर जो है वो कैलकुलेट कर लेते हैं। ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। उसके बाद द फॉर्मूला शोज, अब ये फॉर्मूला शो क्या कर रहा है, ये फॉर्मूला शो कर रहा है कि speed of sound is directly proportional to the square root of the absolute temperature. As the temperature of the air increases, so the speed will also increase. ये कह रहा है कि अगर टेम्परेचर हम बढ़ाएंगे तो Speed of sound भी जो है वो क्या होती रहेगी, वो भी बढ़ती रहेगी। ये इन दोनों का रिलेशन जो है वो हमारे पास क्या है, डायरेक्टली रिलेशन है, यानी कि Speed of sound का डायरेक्टली रिलेशन किसके साथ है, square root of the absolute temperature. यानी कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल से मुराद कि एक चीज़ हम बढ़ाएं तो दूसरी चीज़ भी बढ़े। तो इसका मतलब कि अगर टेम्परेचर ऑफ द एयर हम बढ़ाएंगे तो स्पीड भी जो है वो क्या होगी, वो भी हमारे पास इंक्रीज होगी। जैसे कि यहाँ पर आपने इस ग्राफ के अंदर भी देखना है Speed of sound, जैसे हम टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं Speed of sound भी वैसे वैसे बढ़ता जा रहा है। स्ट्रेट लाइन जो ग्राफ होता है वो हमें यही बात शो करता है कि अगर हम डायरेक्टली रिलेशन शो कर रहे होते हैं तो इसके बीच का जो ग्राफ होता है वो हमेशा स्ट्रेट लाइन ग्राफ होता है। और तो यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई होगी। अब हम फैक्टर्स को पढ़ रहे हैं जो कि अफेक्ट करते हैं Speed of sound पर। उसका दूसरा पार्ट जो कि अफेक्ट ऑफ ह्यूमिडिटी है। ह्यूमिडिटी भी हमारे पास क्या करती है, Speed of sound को जो है वो अफेक्ट करती है इन द एयर। अब the effect of water vapour on the speed of sound is minimum than that of a dry air. Water vapour जो होते हैं उसके Speed of sound, यानी कि देखें ना, the effect of water vapour on the speed of sound is minimum that of a dry air. जो वाटर वेपर में Speed of sound होती है वो कम होती है ड्राई एयर से, यानी कि जिसमें मॉइस्चर ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो वहाँ पर Speed of sound जो है वो क्या होगी हमारे पास मिनिमम, और जहाँ पर ड्राई एयर होगी वहाँ पर Speed of sound ज़्यादा होगी। The presence of moisture in air replace oxygen and nitrogen gases that reduce the density of air because the molar mass of a water vapors is less than a, less than that of oxygen and nitrogen gas, since the speed of sound in gases are inversely proportional to the square root of its density. Clear हो रही है बात? देखेंगे मॉइस्चर का प्रेजेंस होना एयर में वो क्या करता है कि ऑक्सीजन को रिप्लेस कर देता है ऑक्सीजन और नाइट्रोजन गैसेस को, जो कि क्या कर देती हैं, डेंसिटी ऑफ एयर को रिड्यूस कर देती हैं। अब वाटर वेपर का जो मोलर मास है वो तो हमारे पास है 18, जो कि कम है, किससे कम है, मोलर मास जो है वो ऑक्सीजन का जो कि 32 है और नाइट्रोजन का जो कि 28 है, उससे वाटर वेपर का जो मोलर मास है वो तो कम हो गया। यही रीज़न है कि जो Speed of sound gases के अंदर है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। किसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, square root of its density. तो density is equal to V multiply by one upon under root, ये पी नहीं है, इसको हम थोड़ा सा ऐसा कर्व करके लिखते हैं जो कि डेंसिटी को शो करता है। ये इस तरीके से लिखते हैं हम ऐसे, ये डेंसिटी को शो करता है, जो कि यहाँ पर मैंने ये लास्ट लाइन जो रेड कलर के जो है वो अंडरलाइन की है वो इसको शो करता है। थस ह्यूमिडिटी इंक्रीजेस, जैसे ह्यूमिडिटी इंक्रीज होगी the density of air decreases and sound travels faster. अब जैसे जैसे डेंसिटी ऑफ एयर डिक्रीज करेगा, यानी कि ह्यूमिडिटी इंक्रीज हो रही है, तो साउंड क्या करेगा, साउंड ट्रेवल फास्ट करेगा। आ रही है बात समझ में कि नहीं आ रही बात समझ में? डेंसिटी डिक्रीज होगी तो ह्यूमिडिटी इंक्रीज होगी, ह्यूमिडिटी इंक्रीज होगी तो हमारे पास क्या होगा, साउंड ट्रेवल करेगा फास्टर अमाउंट के अंदर। अब आ जाते हैं, यहाँ तक हमारा लेक्चर आ जाता है, फिर हम आ जाते हैं worked examples पर। क्या sound wave have a frequency of 6 kilohertz and wavelength 25 centimeter. How long will it take to travel 11.5 kilometers? हमें बताना है कि एक sound वेव है जिसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, 6 किलो हर्ट्ज है और जो वेवलेंथ है वो 25 सेंटीमीटर है। तो हमें ये बताना है कि ये साउंड जो है वो कितना, कितना टाइम लगेगा इसको ट्रैवल करने में, 11.5 किलोमीटर्स। 11.5 किलोमीटर्स कितने टाइम में ट्रैवल करेगा वो बताना है। तो write down the quantities, known quantities and quantities to be find. जो हमारे पास फाउंड क्वांटिटीज है वो भी लिखनी है और जो मालूम करनी है वो भी लिखनी है। तो फ्रीक्वेंसी क्या है, सिक्स सिक्स किलो हर्ट्स, किलो यानी कि थाउजेंड, सिक्स मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड कितने हो जाएंगे, सिक्स थाउजेंड हर्ट्स, बिकॉज क्या हमें पता है कि ऐसा यूनिट इसका हर्ट्स है। 25 सेंटीमीटर यानी कि 25 सेंटीमीटर को हम डिवाइड करेंगे किसके साथ, 100 के साथ, क्योंकि एक मीटर के अंदर 100 सेंटीमीटर्स होते हैं। तो 25 डिवाइड करेंगे तो आंसर आ जाएगा 25 डिवाइडेड बाय 100, 0.25 मीटर। 1.5 किलोमीटर है, किलो में अगेन 1000 है, तो 1.5 मल्टीप्लाई बाय 1000 ये हमारे पास 1500 मीटर्स आ जाएंगे। हमें ये जो है वो प्रीफिक्सेस में गिवन थे, हमने इसको ऐसा यूनिट्स के अंदर कन्वर्ट किया और अब हमें मालूम करना है टाइम जो कि हमसे पूछा गया है। तो अब अगर हम फार्मूला लिखें तो फार्मूला हमारे पास क्या था, product of wavelength and frequency, v is equal to wavelength multiply by f। और ये भी पता है कि distance is equal to velocity into time या स्पीड इनटू टाइम। अब अगर मुझे टाइम की वैल्यू लेनी है तो यहाँ पर v मल्टीप्लाई कर रहा है इज इक्वल टू इस तरफ जाकर डिवाइड करेगा तो t is equal to d upon v हो जाएगा। अब क्या करना है कि पहले हमें टाइम जो है वो कैलकुलेट करना है, ठीक है ना, put the value and calculate. अब क्या करेंगे, v is equal to ये जो लैम्डा f है, लैम्डा कितना है हमारे पास 0.25 मीटर मल्टीप्लाई बाय 6 किलो हर्ट्स है, तो यहाँ पर 6000 हर्ट्स आ गया, ठीक है ना। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करें और ये भी देखेंगे v जो है वो हमारे पास बराबर है 1500 मीटर पर सेकेंड के। अब यहाँ पर हमें v मिल गया, ये जो v है वो हमने मालूम कर लिया। अब t is equal to d upon v, d तो हमें पता है कि 1500 मीटर्स हैं, v जो है हमारे पास क्या है 1500 मीटर सेकेंड, मीटर पर सेकेंड। दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे तो टाइम हमें क्या मिलेगा, 1 सेकेंड मिलेगा। तो टाइम जो है वो कितना लगेगा, 11.5 किलोमीटर्स कवर करने में, सॉरी 1.5 किलोमीटर्स कवर करने में। मैं जब आ, सही से इसको देख नहीं पाया, तो 1.5 किलोमीटर्स ट्रैवल करने में हमें जो टाइम लगेगा, जो Speed of sound जब वो ट्रैवल करेगा 1.5 किलोमीटर्स, तो वो हमारे पास हो जाएगा 1 सेकेंड। अब दूसरा एग्जाम्पल है कि calculate the speed of sound in air at 30 centigrade, given that speed of sound at 0 centigrade is 331 meter per second. अब अगेन वही चीज़ें करेंगे, हमें बताना क्या है कि Speed of sound कैलकुलेट करना है 30 सेंटीग्रेड पर, जबकि 0 सेंटीग्रेड पर हमें गिवन है 331 मीटर पर सेकेंड। तो जो चीज़ें मालूम है, आप देखेंगे टेम्परेचर का यूनिट क्या है, केल्विन। तो 30 सेंटीग्रेड को हम किस में कन्वर्ट करेंगे, केल्विन के अंदर। और केल्विन के अंदर कैसे कन्वर्ट करते हैं, 273 से गिवन वैल्यू को प्लस कर देते हैं। तो 30 गिवन वैल्यू थी, प्लस 273 से हमने मल्टी प्लस कर दिया इसको, तो हमारे पास क्या आंसर आ रहा है, 303 किलोमीटर्स। अब क्या करना है, स्पीड ऑफ जो है वो साउंड का जो है वो हमें फार्मूला, जब टेम्परेचर उस पर अफेक्ट कर रहा है तो वो फार्मूला लिखना जो कि हमारे पास क्या था, 331 multiply by under root T upon 273। अब वैल्यूज़ को हम पुट करेंगे, 331 सेम अंडर रूट टी की जगह पर आ जाएगा 303 यानी कि 303 केल्विन डिवाइडेड बाय 273 केल्विन। इन दोनों को जब आपस में डिवाइड करेंगे तो बाकी तो सारी चीज़ें सेम, अंडर रूट इन दोनों को जब डिवाइड करेंगे तो 1.1099 आ जाएगा। अब अंडर रूट जब हम लेंगे तो 1.1099 का जो अंडर रूट आएगा वो हमारे पास आएगा 1.05352।
इस आंसर को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे 331 से तो v जो है वो हमारे पास Speed of sound कितना मिल जाएगा हमें 348.7 मीटर पर सेकेंड, यानी कि 30 सेंटीग्रेड पर ज़ीरो पर 331 थी तो 30 सेंटीग्रेड पर साउंड जो है वो Speed of sound जो है वो इंक्रीज हो गई। जैसा कि हमने पढ़ा टेम्परेचर बढ़ेगा तो Speed of sound भी जो है वो क्या होगी, इंक्रीज होगी। नाउ हमारे पास सेल्फ असेसमेंट क्वेश्चंस हैं। तो सबसे पहला है कि can any object produce a sound without any vibration in it? तो नो, इसका आंसर है no, it is not possible to object to produce a sound without vibrating because sound is a longitudinal wave and it's need a medium to propagate. Sound travels when the particles vibrate, they vibrate the surrounding particles and this is how sound travels. ये हमारी बातों का निचोड़ ही है जो कि आज के इस लेक्चर में हमने पढ़ा भी है। दूसरा क्वेश्चन जो है वो क्या है, how can the pressure affect the speed of the sound in the air. इसका आंसर मैं नहीं करूँगा क्योंकि मैंने आपको जो है वो ये इन डिटेल काफ़ी अच्छे तरीके से समझाया हुआ है। आप मुझे जो है वो कमेंट सेक्शन में इसका आंसर देंगे। थर्ड जो क्वेश्चन है, a sound wave traveling in a solid pass into the air, what will happen to the speed of the sound wave when it enters the air? Explain करना है कि एक sound wave ट्रैवल करती हुई सॉलिड में से एयर की तरफ जा रही है, तो बताएंगे जो है वो Speed of sound क्या होगी जब वो एयर के मीडियम में इंटर करेगी। Sound travels as we know that sound travels at the different speed depending on what it is travel through. Sound depend करता है मीडियम पर, ये जैसे कि गैस, लिक्विड और सॉलिड पर। अब ये भी चीज़ हम पढ़कर आए हैं कि सॉलिड में साउंड बहुत क्विकर ट्रैवल करता है, लिक्विड में उससे कम और गैस में उससे भी ज़्यादा कम। तो होप सो कि आपको सेल्फ असेसमेंट क्वेश्चन भी समझ में आ गए होंगे। यहाँ तक किसी भी किस्म का क्वेश्चन है तो या तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ लें या जो है वो डिस्क्रिप्शन में मेरा Whatsapp नंबर है, आप उस पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।